जहन नमस्कार दोस्तों मैं विराड चोदरी श्वागत आपके अपने यूट्यूब चनल कमांड ओकेड़ में दोस्तों आज का वीडियो बहुत इंपोर्टेंट है आप सभी के लिए क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं आपको मेरी पूरी पूरी जर्नी वह बताने वाला ह कौन-कौन से दिन देखें आज तक की मेरी जर्नी जो आपके लिए बहुत ही मोटिवेशनल जर्नी है ठीक है यह मेरी पूरी रियल लाइफ है जो मैं आपके सामने खोल रहा हूं इससे आपको बहुत सारी चीज़ें सीखनों को मिलेगी कि जीवन में निरा साफ फेल फेल इ कि इस वीडियो से एंड तक जिरूर देखे दोस्तों सबसे पहले कि सोज क्या रहा है मेनत कर इस बार वर्दी तेरी होगी ठीक है अ दिखो दोस्तों सबसे पहले मेरी 8th class की मारक्षिट आपके सामने 8th class की मारकषिट में आपको इसलिए दिखा रहा हूं कि 8th class में जो मेरे percentage थे वो आपको मैं दिखा रहा हूँ सबसे पहले तो दोस्तों 8th class में मेरे यह देखो 8th class में मेरे 56 percentage थे कितने 56 परतिसत थे यानि 56 परतिसत थे मात्र 56 परतिसत थे मेरे आपको मैं एक और बता दूँ कक्सा 8 में क्यों क्यों क्योंकि मैंने सचा एक बड़ी आज़े पढ़ते हैं आठ भी क्लास को तो एक बार फेल हो गया ठीक है फिर दुबारा में मेरे कितने परतिसत बने 56 परतिसत थे उनकी मतलब उनको कुछ आता नहीं है यह नहीं होता तो तो बताते हैं यहां से शुरुआ ठीक है दोस्तों तो चपन परती से तो मने मेरे class 8 में उसके बाद में आगे चलेंगे यह है class 10 की ठीक है 10th class में वेसे कई बार बता चुका हूँ कि आपका एक साल या आपका एक दिन कुछ भी decide नहीं कर सकता तो देकिए class 10 में कि मेरे 42 परती सत है एर्थ class में fail अ है फिर दुबार में पास करके पर तेंद क्लास में 42 पर्ट सेंट थीक है तो मतलब यह हमारा रिजल्ट रहा है एजुकेशन का तो बहुत सारे बच्चे अभी भी मेरे से पूछते हैं के सर्क ग्रिस वाले फोरम बढ़ सकते हैं या नहीं बढ़ सकते हैं तो दोस्तों मेरे कहीं ग्रिस नहीं है लेकिन अग देखिए आगे तो अब आगे देखिए यह मेरी ट्वल्ट क्लास की मार्क शीट ठीक है दोस्तों जब हम में बुद्धी आई थी यानि इस टाइम पर जाके हम में बुद्धी आ गई थी और पढ़ने लग गये थे यहां पर हमारे बने बैतर परसेंट कितने 72 परसेंट मेरी इस दिन से हम पढ़ाय करने लग गए थे तो इसलिए मैं बोलता हूं कि जब उठे तब सवेरा कभी जिंदगी में यह मत सोचो कि मैंने अब तक नहीं किया अब कर सकते हो तो देखिए दोस्तों एक दिन अगर आप किसी एगजा में फेल होगे कभी निरास नहीं आपक इन पीछे चोड़ा आप देखिए आगे अंग प्या इसके बाद में यह समय है जब मैं तयारी करता था किसकी यह तब की पिक जब मैं तयारी करता था दोस्तों एक चीज और बता दूं कि यह जोते आपको सही से नहीं दिख रहे होंगे 200 रुपे के जूते तो जो इंसान तयारी करता ना उसके 100 रुपे के जूते बहुत हो बहुत सारे बच्चे बोलते हैं जूते कौन से लिए जुते यह मेटर नहीं करते हैं आपकी जांगों में दम होना चाहिए आप में दम और हिम्मत होनी चाहिए आप कुछ भी कर सकते हैं यह मेरी जब तयारी के लिए रनिंग करने जाते थे एस समय की पिक है और बहुत ही गरीब इस्ततिशे गुजरें हम भी ठीक है कोई बड़े तो यह समय की है तो जुते कोई माइन नहीं करता कि आपने कौन से जुते पहन रखे जूते कभी माइन नहीं करते अगर आप तयारी कर रहे हो आपको कोई पिछे नहीं चोड़ सकता ठीक है यह आप देख सकते हो इस समय हमने वह दिन भी जिए हैं जब दूसरों के घर पे जा जाके यह निए टीवी जंगलों खिटकी से देखते हैं चोटे बच्चे अभी आपने कई कोई फोटो वायल हो जाती है तो भी देखा होगा हमने वो दिन जिया है कि पिछे से जाके किसी के घर में टीवी जुक जुक के देख सी हमने ठीक है तो दिन आप बदल सकते हो म कोई नहीं है इसलिए हिमत रखना अमेशा जिन्दगी में और डटकर मुकाबला करना किसका समझ्याओं का तो यह वो दिन थे जब तयारी कर रहा था हमें ले परभू का नाम यह उसी टाइम किये उसके कुछ दिन बाद में की जब परभू का नाम लेकर SSGD का एक्जाम दि इति है आपने भी फोटू किछा होगे जब मेडिकल देने जाओ एक इस दिन खुशाइती ठीक है और जिस दिन खीचा है ते उजी ईस tradition हो गया था क्या हो गया थास MSGD में हमारा स BILL सेलेक्शन हो गया तो यह हमारे लिए सबसे बड़ा दिन था जिस दिन हम सेलेक्ट हो गए ठीक है आप एक दिन हो जाओ गए वो दिन आपको पता चलेगा कितना प्राउड फिल हो था अपने आपको ठीक है उसके बाद में देखिए यह उस समय का जब मैं SSGD में सेलेक्ट वा था उसके आज पास के दिन का यह समय है जब तैयारी भी में करवाता था कोचिंगों में जब मेरी खुद की कोचिंग थी और उसमें तैयारी करवाता था यह उस समय की फोटो है ठीक है यह जब मैं पहली बार जब जोईन करने गया किस देट को जो इन क्याता मैं CRPF 21 मार्च 2017 अभी चार साल पूरी हो गए थे इस बार 21 मार्च कि दो जार 21 को मेरे कितने एर पूरे हो गए चार साल पूरे हो गए थे और वो पहला दिन है जिस दिन इन फोजी भाईयों के साथ में फोटो खिचाई थी ठीक है यह पहला दिन था जब गुरुगाओं में गए थे और जोइनिंग करके आये थे और यह डोकुमेंट्स वहां तो यह दिन काफी बढ़ा दिन था हमारे लिए हम चाहते हैं कि आपको वह दिन बहुत जल्दी नसीब हो तो आपको भी बहुत जल्दी पहन पहन इस सब्सके यह फोटो ती अभी यह फोटो यह फोटो दे के लग रही गएस आके बहुत है सब लड़पतREY इत्रेन्डिंग visitor अभी ट inglenden में एक दिन यह ठेजी तो उस दिन यह ठेजिए डिली नही率 मिली ठीक है यह पेहल दिन वर्धी मिली थी तब कही यह ठेंडिंग टाइम की कुछ पिक्साय एक काले भूत हो गये ट Tasman lists पुछ परकार कमान्ड ट्रेनिंग यह देखो ट्रेनिंग के कुछ इससे जब आप करने जाओगे आपको पता चलेगा किस परकार से वहाँ पर आपको एसे किछड़ों में नुवाए जाएगा आपको अच्छे से देखो पैचानो यह राम में यह वाला पैचानो इस पिक में काहां परौ में देखें यह देखो यह वाला कि किसल से में भी हस रहे हैं एक एक प्रेनिंग में ग्रमेर्ण से और यहतों मुझे डो प्रमन मिलए ग्रद्ब्रेशान के एक सा रिलित के आप कोई कि आपके बार में बोले एक क्मांड़ नहीं लिसे को क्वांडोट्रैनिंग क्या पर हो गर्म और आप पैचान सकते हो तो मैं बहुत सारे लोगो बोलते हैं कि सब tej कमांटोख को और कि यह कमांडो ट्रेंडिंग के दोरान हमने जीते थे पांस एक निकल डिप्स में पुछ अप में इनमें सबसे टोप मारेते हाइस्ट निकल डिप्स मारेते हंड्रेड यह मारेती पुछ अप मारेती साथ 21 और अब एक और मारेती पताने क्या था जीखल का एक वेंट और था विए उसमें टोप आने के वज़े से याइप्स अधिकारी है हमें निंदा नहीं चाहिए और एक वियातन की जिन्दा नहीं चाहिए तो दोस्तों ध्यान रखना जिंदगी में हमेशा की बुरा समय यह इंसान को मजबूत बनाता ना कि कमजूर ठीक है अगर आपका समय थोड़ा सा बुरा चल रहा तो हिमत दिखाईए ठीक है जो इंसा सारे कष्ट उठाने पड़ते हैं किसी की भी परिस्तितियां पर्तिकूल नहीं हमेशा अनुकूल नहीं होती है ठीक है हर एक इंसान किसी भी इंसान को देख लेना उसका कुछ ना कुछ उसके पेरों में चाले होंगे और जितने पेरों में चाले होंगे उतने उसके शितार नहीं है या कोई star नहींए इसमें कोई संद्य नहीं है लेकिन हम जहां से निकले ना यहां से यहांपर पहुंचे तो हमारे लिए इससे मतलब गरवक की बात और को Χो नहीं सकती तो अपने अपर Web करना है या अपने घरवालों को प्राओंड करना आपने माबाबーム का नाम करना है तो आपको करना क्या है जिस जिन्दगी आप 0 है तो उसके लिए आपको मेनध करनी है और उसके लिए एकमंत्र है कि अभी पर अब 的 पर फोकस करो अच्छे से पढ़ाय करो दिल लगा के पढ़ाय करो अपने माबाप का शपना अवश्य पूरा करो ठीक है तो यह कुछ हमारी जर्णी थी जो आपको दिखा दिये तो हम चाहते हैं कि कुछ दिन बाद में आपकी इस प्रकार के जर्णी हो आप दिखाओ हमारे साथ में और जुरूर मोटिवेशन मिलेगा मेरे ख्याल से मैं कोशिश किया हूं इसलिए दिखा रहा हूं क्योंकि भी लोगडाउन का समय है वह सारे बच्चे डिप्रेस हो रखे में इसका बड़ाने के लिए जो मोटिवेशन नीरंतर अंप कहाँ से कहां पहुंझाओगी जय हिंद जय भांण